दोस्तों, आज सुबह आठ बजे से एप्पल की 16 सीरीज़ की सेल ऑफिशियली शुरू हो गई उनके एप्पल स्टोर के अंदर से, जहां पर एप्पल का जो स्टोर है मुंबई के अंदर बीकेसी मॉल पे और दिल्ली सिटी वॉक मॉल के अंदर इस तरीके से भीड़ जुटी जैसे कि भंडारा लग गया हो, उस तरीके से अमीर लोग लाइन में लगे थे एक एक डेढ़ डेढ़ लाख रुपए लेके कि आज तो हम सबसे पहले फ़ोन लेंगे। लेकिन उनसे भी तेज़ लोग वो भी थे जो कि 20 घंटे पहले आके लाइन में लग गए थे कि सबसे पहले फ़ोन मैं लूँगा। पता नहीं क्या वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाना चाहते हैं कि हर एक बंदा पहले से पहले ही फ़ोन लेना चाहता है। भाई इतना रुके हो, एक साल रुक गए, चलो कुछ महीने रुक गए, चलो मान लिया, तो भाई कुछ हफ्ते भी रुक जाते, एक दो हफ्ते रुक जाते, तो इतनी लंबी लाइन में थोड़ी ना लगना पड़ता। तुम एक डेढ़ लाख रुपए का फ़ोन लेने जा रहे हो और उसके लिए भी तुम्हें बीस बीस घंटे लाइन में लगना पड़ रहा है। तो भैया लालच है ऐसी ज़िंदगी पे, ऐसी बेरोजगारी पे कि भाई कुछ काम ही नहीं है करने को, सीधा लाइन में लग गए, बस जाके फ़ोन ही ले लेना। इतनी लंबी लाइन तो ये मंदिर, गुरुद्वारे, चर्च या मस्जिद में नहीं लगे होंगे जितनी लंबी लाइन में ये यहाँ पर लग गए। मतलब कोई है ही नहीं कुछ काम धंधा कि भाई चलो आज फ़ोन ही लेंगे सबसे पहले, इस तरीके के फालतू लोग खड़े हुए हैं। लेकिन वहीं पर आप दूसरी वीडियो देखोगे तो भाई गरीब बच्चे खाने के लिए लाइन में लगे हैं, उस तरीके से अमीर लोग सिर्फ एक आईफोन की लाइन में लगे हुए हैं। इस तरीके की लॉलीपॉप दे रखी है अमीरों को एप्पल वालों ने। और ये हाल तब है जब ब्लिंकिट ने कह रखा है कि हम 10 मिनट के अंदर आपको आईफोन 16 सीरीज डिलीवर कर सकते हैं आपके डोर स्टेप पर, आपको कहीं लाइन में लगना भी नहीं है, आपको घर पे ही मिल जाएगा। और इसी के साथ साथ बिग बास्केट ने भी ये कह रखा है कि भैया हम भी डिलीवर कर रहे हैं आईफोन 16 सीरीज, अगर आपको चाहिए तो हमसे ले लो डिलीवरी। और ये सिर्फ इंडिया का ही हाल नहीं है, वियतनाम के अंदर, सिंगापुर के अंदर, ऑस्ट्रेलिया के अंदर, हर जगह के अंदर इसी तरीके की मारामारी है इस फोन के लिए, जिसके अंदर दिया कुछ नहीं अपग्रेड के मामले में। मतलब एक जनरेशन पुराना भी ले लेते तो भी चल जाता, इतना कुछ फर्क दिखता भी नहीं है जो प्रो वाली सीरीज है। लेकिन फिर भी इन्होंने कहा कि चलो लेना है तो लेना ही है, हम तो बाज नहीं आएंगे, पैसा इतना है हमारे पास, गॉड मोड में चल रही है जिंदगी। दोस्तों रिलायंस जियो ने एक दिवाली धमाका निकाला है जिसके अंदर वो एक साल का free Jio air fibre service दे रहे हैं, लेकिन इसको पाने के लिए भी थोड़े बहुत पैसे खर्च करने पड़ेंगे, जो कि थोड़े बहुत नहीं है, बहुत ज़्यादा है। अगर आप शॉपिंग वॉपिंग करोगे तो भैया अगर आप रिलायंस डिजिटल से या फिर माई जियो स्टोर से शॉपिंग कर लेते हो बीस हज़ार से ऊपर की, तो ये आपको फ्री में जियो एयर फाइबर सर्विस दे देंगे। अगर आप इतने रुपये खर्च करना नहीं चाहते हो शॉपिंग के अंदर तो भैया आप जियो फाइबर का कनेक्शन ले लो और तीन महीने का रिचार्ज करवा लो, जिस रिचार्ज की कीमत होगी दो हज़ार दो सौ बाईस रुपये। उसके बाद में आपको एक साल का jio air fibre service free में दे देंगे। और यहीं पर आप कहोगे यार मैं तो एग्जिस्टिंग कस्टमर हूँ, मेरे पास जियो फाइबर है या फिर जियो एयर फाइबर है, तो मैं क्या करूँ? तो भैया आपको भी तीन महीने का दिवाली प्लान रिचार्ज करवाना पड़ेगा, जिसके बाद में आपको बारह महीने का कूपन मिल जाएगा, जिस बारह महीने के कूपन को आप अपना रिचार्ज करवा सकते हो पूरे एक साल के लिए, या फिर आप उससे शॉपिंग कर सकते हो रिलायंस डिजिटल पे, माई जियो पे, जियो पॉइंट पे या फिर जियो मार्ट के ऊपर। और इसी के साथ साथ जियो ने तो एक और धमाका निकाल रखा है कि भैया जब हम अपना जियो क्लाउड लेके आएंगे तो उसके अंदर हम फ्री क्लाउड स्टोरेज भी देंगे हंड्रेड जी बी की। तो भैया वो एक अलग चीज़ आ रही है। तो भैया यहाँ पे दिवाली धमाके के अंदर चलो कुछ तो दे रहा है जियो, लेकिन हाँ इसके लिए पैसे खर्च करने पड़ेंगे। तो भैया जिसको नहीं लेना है वो तो क्यों ही खर्च करेगा, जिसके पास ऑलरेडी ये कनेक्शन है या फिर लगवाना चाह रहा है उसके लिए प्लान बिल्कुल सही है। दोस्तों दुनिया का सबसे पहला 5G antenna, जो कि एंटीना जैसा दिखता ही नहीं है, वो सिर्फ एक विंडो ग्लास की तरह दिखेगा आपको, वो जापान ने लगाना शुरू कर दिया है। दरअसल जापान की ग्लास एंटीना बनाने वाली कंपनी एजीसी ने कोलैबोरेशन की है डोकोमो के साथ में, जिसके बाद में वो इस तरीके के एंटीना लगा रहे हैं, जिन बिल्डिंगों पे शीशे लगे हुए हैं उन पर वो इस तरीके के शीशे नुमा एंटीना लगा रहे हैं, जो कि एंटीना लगेगा ही नहीं, दरअसल वो होगा शीशा ही, लेकिन उससे 5G के सिग्नल स्ट्रांग हो जाएंगे। होता क्या है कि 5G काम करता है 24 गीगाहर्ट्ज़ से लेकर 100 गीगाहर्ट्ज़ की फ्रिक्वेंसी रेंज पे, जो कि काफ़ी ज़्यादा होती है, लेकिन उसके ज़्यादा होने की वजह से उसकी रीच भी कम हो जाती है, जिसकी वजह से बहुत कम डिस्टेंस पे 5G के एंटीना लगाने पड़ते हैं ताकि 5G के सिग्नल स्ट्रांग आते रहे और नेटवर्क तगड़ा आता रहे, जिसकी वजह से हमको 5G के नेटवर्क कई बार स्ट्रांग नहीं आते हैं जब हम किसी बिल्डिंग के अंदर घुस जाते हैं, क्योंकि वहाँ पर 5G के एंटीना वगैरह नहीं है। लेकिन इस तरीके के ग्लास नुमा एंटीना लगाने से 5G की कवरेज भी इंप्रूव हो जाएगी, उसके सिग्नल भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग रहेंगे और स्पीड भी अच्छी खासी आएगी और एंटीना दिखेगा भी नहीं। तो ये आम के आम गुठलियों के दाम वाला हिसाब है जो कि जापान ने कर दिया है दुनिया में सबसे पहली बार 5G नुमा एंटीना ग्लास के रूप में बना के। दोस्तों ये एक वीडियो है जो कि इंटरनेट पे काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है, शायद चाइना से आ रही है, जहां पर एक बंदा सो रहा है और उसके घर के अंदर एक बड़ा सा भालू घुस जाता है और भालू घुसने के बाद में खाने पीने की खुशबू से घुसा होगा और छानबीन करता है, मतलब भालू गेट खोल लेता है आराम से घर का और अंदर घुस जाता है और उसके बाद में देख रहा होता है क्या है खाने का सामान क्या नहीं है। बंदा सो रहा है और उठते के साथ ही बंदा ये नहीं कि भागू भाई, अपना फ़ोन उठाता है और उसके बाद में भागता है। भाई क्यों करते हो ऐसे गलत काम कि क्रोम की हिस्ट्री मरने के वक्त भी छुपानी पड़ जाए। तो मतलब ये नहीं कि भागू, बस फ़ोन लेके निकलना है कि भाई पता नहीं क्या ही हिस्ट्री में होगा, क्या रखा हुआ है इसने फ़ोन में, जो कि मरने के बाद भी नहीं दिखाना चाहता अपने जानने वालों को, जिसके बाद में भालू पीछे भागता है कि दिखा क्या है। दोस्तों शाओमी का भी बहुत ही जल्द एक फ्लिप फोन आने वाला है जो कि इसी महीने में लॉन्च कर दिया जाएगा, ऐसी कुछ अनुमान लगाए जा रहे हैं, जो कि आपको सैमसंग के फोल्डेबल या फ्लिप वाले फ़ोन की तरह ही लगेगा, लेकिन इसकी कीमत थोड़ी सी कम होगी। ये सिर्फ सत्तर हज़ार रुपये के आसपास में होगा जहाँ तक अंदाज़ा लगाया जा रहा है। और देखते हैं इस मंथ के कौन से दिन में, अब मतलब दस दिन ही बच रहे हैं, तो जब भी लॉन्च हो जाता है तो पता लग जाएगा। हालांकि फ्लिप फ़ोन या फोल्ड फ़ोन में दिक्कत यही होती है कि क्रीसेस पड़ जाते हैं, जिसकी वजह से लोग अवॉइड ही करते हैं, लेकिन फिर भी शाओमी ने निकाला है तो भाई थोड़ा और सस्ता निकालेगा तो, तो सोचे भी लोग।